मूबी की सुरुबात में हम ग्लोरिया नाम की एक लड़की को देखते हैं जो की एक मैक अप आर्टिस्ट है और बड़े बड़े आर्टिस्ट का मैक अप करती है और आज वह अपने होम टाउन जा रही है जो की मैक्सिको में है बहां जाने के बाद वो अपनी एक फ्रेंड सूजू बहुत जादा खोस हो जाती है सूजू एक कॉम्पीटिसन में भाग लेने चाहती है जिसका नाम मिस्वाला कॉम्पीटिसन है क्योंकि ग्लोरिया एक मैक अप आर्टिस्ट है इसलिए सूजू का मैक अप भी बही करेगी इसके बाद ये दोनों एक पार्टी में जा जाते हैं जो कि यहां एक पुलिस चीप को मारने के लिए आये थे और वो ग्लोरिया को धमकी देते हैं कि अगर उसने थोड़ी सीवी आवाज करी तो वो उसे मार देंगे उस गैंक के लीडर का नाम लीनो होता है और वो जल से जल्द ग्लोरिया को बहां से निकल जाने के ल नहीं मिली थी गलोरिया वहां मौझूद पुलिस से सूजू को धूढ के लिए कहती है तब पुलिस उसे एक रेस्टोरेंट में यूपेस ब्लतर ने के लिए कहती है उस रेστोरेंट में और भी कई लोग होते हैं आнд Psychology को इसासथ यूपहते सुभ पता garlic को मैंने उन लोगों को अपनी आखों से देखा था अगर तुम सूजू को ढूंडने में मेरी हैल्प करोगे तो मैं उन्हें पकड़वाने में तुम्हारी हैल्प कर सकती हूँ तब वो पुलीस ओफिसर भी उसकी बात मान लेता है और उसे अपने साथ पुलीस इस्टेशन ले जाने लगता है लेकिन तब ही गलोरिया को पता चलता है कि वो पुलीस ओफिसर भी उनी गुंडों से मिला हुआ है और वो लोग गलोरिया को मारने के लिए उसकी और बढ़ने लगते है हाला कि गलोरिया उनसे बचने के लिए भागने लगती है लेकिन वो लोग किसी तरह उसे पकड़ लेते हैं और अपने लीडर लीनो के पास ले जाते हैं वहाँ गलोरिया लीनो से कहती है कि मेरा तुमसे कोई लेना देना नहीं है बलकि मैं तो अपनी एक फ्रेंड सूजू को ढूण रही हूँ जो कि कुछ टाइम से गायब है तब लीनो उससे कहता है कि वो सूजू को ढूणने में उसकी हेल्प करेगा लेकिन बदले में उसे भी लीनो के काम में उसकी हेल्प करनी होगी और अगर वो उसकी बात नहीं मानती है तो लीनो उसे मार देगा तब मजबूर गलोरिया लीनो की बात मान लेती है जिसके बाद वो उसे एक गाली को एक बिल्डिंग के पास खड़ी करने के लिए कहता है तब Gloria उस कार को बिल्डिंग के पास खड़ा कर देती है और Lino के पास आ जाती है Lino ने उस गाली में बॉंब लगाए हुए थे जिससे वो उस गाली के साथ साथ उस बिल्डिंग को भी ब्लास्ट करके नश्ट कर देता है ये देखकर Gloria बहुत जादा घवरा जाती है क्योंकि उसने लोगों को मारने में Lino की हेल्प की है इसके बाद Lino अपने एक साथी को सूजू को ढूंडने के लिए कहता है एक दिन Gloria लीनो के एक आदमी पोल को चकमा देकर बहाँ से भागने की कोसिस करती है तब ही उसे एक दूसरा आदमी किड्नेप कर लेता है और उसे एक अंदेरे कमरे में बंद कर देता है जब Gloria उससे पूछती है कि बहाँ कोन है और उसने उसे किड्नेप करके क्यों रखा हुआ है तब बो उसे बताता है कि मेरा नाम ब्रायन है और मैं एक डिये का एजेंट हूँ और मेरा मकसद लीनो की गैंग को अरेस्ट करना है और उन्हें पकड़वाने में तुमें मेरी हेल्प करनी होगी इसके बाद वो Gloria को उसका एक फोटो दिखाता है जो कि उसी समय किलिक किया गया था जब Gloria लीनो की कार को उस बिल्लिंग के पास छोड़ कर आई थी तब Gloria उसे बताती है कि वो सब मुझसे जबरदस्ति करवाया गया था तब ग्रायन उससे कहता है कि अगर तुम सच कह रही हो तो मैं तुम्हें पुलिस से भी बचा सकता हूँ और तुम्हारी फ्रेंड सुजू को ढूंडने में भी तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ लेकिन तुम्हें लीनो की गैंग को पकड़वाने में मेरी हेल्प करनी होगी अब Gloria भी उसकी बात मान लेती है और बुरी तरह से रो रहा है तब Gloria उसे अपने साथ लेकर वहाँ से जाने लगती है लेकिन तब ही वहाँ पर लीनो आजाता है और वो दुआरा से Gloria को पकड़ लेता है फिर अगले दिन लीनो Gloria की बोड़ी पर टैप से बहुत सारे पैसे बान देता है और उन पैसो को Jimmy नाम के अदमी के पास पहुँचाने के लिए कहता है जिसके बाद Gloria उन पैसो को लेकर किसी तरह Jimmy के पहुँच जाती है जिए िए उन पैसो के बदले Gloria की कार को कुछ हतियारों से बर देता है कि उसके टीम में कोई पुलिस का खबरी काम कर रहा है इसके बाद Gloria को लीनो का कोल आता है और लीनो उसे एक पार्किंग में आने के लिए कहता है तबी Gloria डी ए एजेंट ब्रायन को भी इसके बारे में इन्फॉर्म कर देती है कि लीनो अपने गुरूप के साथ पार्किंग में आ रहा है Gloria और लीनो का गुरूप उस जगा पर पहुँच जाते हैं अभी एजेंट ब्रायन दूर खड़ी एक बिडिलिंग से इन पर गोलिये चलाने लगता है फिर वहाँ इन्हें पकड़ने के लिए पुलिस भी आ जाती है और इन पर फाइरिंग करने लगती है ग्लोरी ब्रायन से खुद की हेल्प करने के लिए कहती है लेकिन ब्रायन उसकी कोई भी हेल्प नहीं करता तब लीनो ग्लोरिया को बचाने के लिए आता है इसी दौरान उसके पैर में गोली लग जाती है लेकिन ग्लोरी किसी तरह लीनो को लेकर बहां से भागने लगती है इसी लड़ाई में दिये के एजेंट ब्रैन को गोली लगने से उसकी मोत हो जाती है फिर ग्लोरी और लिनो अपने बाकी लोगों के साथ बहाँ से भाग जाते हैं वो लोगो सकता कि उनकी टीम में कोई पुलिस का खबरी है और उसका पता लगाने के लिए पोल सब लोगों से उनके फोन मांगता ग्लोरी भी अपना फोन उसे दे देती है लेकिन जैसे ही पोल की नजर हटती है तब ही ग्लॉरी अपने फोन की ट्रैकिंग कि सुसेडो नहीं सुजू को किड्नेप किया है और एक गुरुप को बेच दिया है और आज वो मिस बेला कॉम्पिटिशन में आने वाली है इसलिए तुम्हें भी उस कॉम्पिटिशन में भाग लेना होगा और मैंने बहां मौझूद सभी जज को खरीद लिया है और वो तु मैं अपनी दोस्त सुजू को लेकर वहां से चले जाना इसके बाद उस सो में भाग लेथी है और उसे इस सो का बिनर बनाया जाता है जिसके बाद सुषैडो उसे अपनी party में बुलाता है पार्टी में गलोरिया सुजू को भी देखती है जिस उसे पता चलता है कि सुजू क प्रस्टिटूशन में धकेलने के पीछे लीनो का ही हाथ है इसके बाद सुसेडो गलोरिया को अपने रूम में ले कर जाता है तब ही गलोरिया उसे एक नोट लिखकर बताती है कि लीनो उसे मारने वाला है और उसने गलोरिया के कान में एक माइक लगा रखा है तब लीनो से बचने के लिए सुसैडो अपने सभी लोग को इनफॉर्म कर देता है और एक आदमी को ग्लोरी के पास लेटा देता है लेकिन सुसैडो के लोग पोलो पर अटेक कर देते हैं जिससे पोलो बुरी तरह से घायल हो जाता है तब ही ग्लोरी पोलो की गण छीन लेती है और बहार जाने लगती है लेकिन सुसैडो सुजू को पकड़ लेता है और लीनो से बचने के लिए सुजू का यूज करने लगता है ये देख ग्लोरी सुसैडो को सूट कर देती है जिससे उसकी बहीं पर मौत हो जाती है फिर लीनो ग्लोरी के पास आता है और उसे लगता है कि ग्लो प्रोश्टिट्यूशन में तुमिने डाला था, तब लीन उसे संजाने की कौसिस करता है, वो गलोरी को सूट करने वाला होता है तब गलोरी उल्टा उसे ही सूट कर देती है और उसे मार देती है। इसके बाद बना पुलिस आयाती है और गलोरी को अरेस्ट कर लेती है लेकिन गलोरी बेकसूर थी और उसे बो सब मजबूरी में करना पड़ा था इसलिए पुलिस उसे छोड़ देती है फिर सूजू भी अपने घर बापस चली आती है और उसे देखकर उसका भाई बहुत बादा खुसे आता है और अब गलोरी को भी किसी से कोई खत्र नहीं था और इसी के साथ यह मूवी यहीं पर एंड आती है